नमस्कार मित्रों, जय हिंद, वंदे मातरम। मैं हूं चंद्रवर्धन और PCS EduCare में आपका हार्दिक अभिनंदन है। दोस्तों यहां पर देख सकते हैं आप, आज मैं आपको बताने वाला हूं Bihar स्टाफ सिलेक्शन कमीशन, जिसने अपना थर्ड कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल का वैकेंसी दे दिया है और इसके बारे में एडवर्टीजमेंट, डिटेल एडवर्टीजमेंट जो है हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो चलते हैं सूचना पट्ट की ओर और, ये वेबसाइट है Bihar SSC का और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये छः चार दो हज़ार बाईस का ये नोटिफिकेशन है, आज का ही नोटिफिकेशन है। विज्ञापन संख्या है एक दो हज़ार बाईस और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि डिटेल्ड नोटिस जो है यहाँ पर दिया गया है, ठीक है। डिटेल्ड एडवर्टीजमेंट नीचे है और यहाँ पर आपका नोटिस दिया है। तो सबसे पहले नोटिस पे चलते हैं कि नोटिस में क्या कह रहा है। नोटिस में यदि हम लोग देखते हैं तो यहाँ पर आपका आप देख सकते हैं नोटिस में ये जो है आपका क्या दे रहा है, जस्ट मैं आपको दिखाता हूँ। ये नोटिस आप देख सकते हैं, Bihar कर्मचारी चयन आयोग का नोटिस है और यहाँ पर दे दिया है चौदह चार दो हज़ार बाईस से लेकर चौदह चार दो हज़ार बाईस से लेकर सत्रह पाँच दो हज़ार बाईस तक की अवधि में ये फॉर्म जो है वो भरा जाएगा, मतलब चौदह अप्रैल से फॉर्म भरना शुरू हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपका नोटिस है एक। और फिर अगर हम लोग चलते हैं और देखते हैं आगे Detailed Notification यदि हम लोग देखते हैं तो मैं आपको दिखाने वाला हूं अभी जस्ट। तो ये रहा Detailed Notification दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है आपका Detailed Notification. चौदह चार दो हज़ार बाईस से जो है फॉर्म भरना शुरू हो जाएगा। यहाँ पर आपका डेट दिया हुआ है, आवेदन ऑनलाइन प्रारंभ होने की तिथि और ये अंतिम तिथि है सत्रह पाँच दो हज़ार बाईस, ठीक है। इसके अलावा यदि देखें तो यहाँ पर पद जितने भी हैं वो भी दे दिया गया है। तो सबसे ज़्यादा पद जो है वो आप देख सकते हैं ये सचिवालय सहायक का है और लेवल सेवन का पोस्ट है, लेवल सेवन का पोस्ट है जो कि बहुत ही बेहतरीन पोस्ट होता है। देखिए, ठीक है दोस्तों, लेवल सेवन का पोस्ट बहुत ही बेहतरीन पोस्ट होता है। आप BPSC भी यदि देते हैं तो उसमें भी लेवल सेवन और लेवल नाइन का पोस्ट होता है। लेवल नाइन का जो पोस्ट होता है वो बहुत ही बेहतरीन पोस्ट होता है, ग्रेड ए का पोस्ट होता है। और लेवल सेवन का जो पोस्ट होता है वहाँ पर भी आपका ग्रेड बी का पोस्ट होता है जो कि बहुत ही अच्छा होता है। तो सचिवालय सहायक का जो पोस्ट है वो लेवल सेवन का पोस्ट है और पाँच सौ अंठावन पद जो है वो आपके दिए गए हैं अनारक्षित वर्ग के लिए, यानी कि अनरिजर्व्ड कैटेगरी के लिए, यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है। टोटल तेरह सौ साठ पद इसमें है सचिवालय सहायक के, और भी है योजना सहायक है, मलेरिया निरीक्षक है, data entry operator grade C है, अंकेक्षक है और इसके अलावा अंकेक्षक एक और है, ठीक है। तो टोटल जो है आपका यहाँ पर देख सकते हैं, ये यहाँ पर यदि हम लोग देखें तो इक्कीस सौ सतासी पोस्ट है। इक्कीस सौ सतासी पोस्ट कोई कम नहीं होता दोस्तों, अच्छा खासा वैकेंसी आया है। तो बस तैयारी के लिए लग जाइए PCS EduCare पर। इसके लिए स्पेशल बैच आएगा और साथ ही टेलीग्राम पर हम इसके लिए पेड ग्रुप भी बनाएंगे और आप लोगों की मदद निश्चित तौर पर करेंगे। न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता जो है वो यहाँ पर दिया हुआ है कि ग्रेजुएट होना ज़रूरी है किसी भी विश्वविद्यालय से, ठीक है, मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से स्नातक एवं और साथ ही कुछ अन्य पद हैं जिसके लिए कुछ विशेष योग्यता है तो वो भी चाहिए, ठीक है। बाकी यहाँ पर दिया हुआ है पत्रांक वगैरह दिया हुआ है। आगे थोड़ा सा और चलते हैं तो यहाँ पर किस प्रकार से आरक्षण होगा उसके बारे में दिया हुआ है, ठीक है। दिव्यांग विद्यार्थियों के लिए अलग से दिया हुआ है। और फिर अगर हम लोग नीचे चलते हैं तो जो हमारे काम का चीज़ है वो मैं आपको बता रहा हूँ, इसमें ज़्यादा लंबा वीडियो नहीं करता हूँ, फिर आगे देखेंगे। तो उम्र सीमा यहाँ पर आप देख सकते हैं, उम्र सीमा जो है वो है सैंतीस वर्ष अनारक्षित वर्ग के लिए, ठीक है। और फिर आगे हम लोग देखते हैं तो चालीस वर्ष है, चालीस वर्ष है, चालीस वर्ष है और बयालीस वर्ष है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं न्यूनतम इक्कीस वर्ष होना चाहिए और मैक्सिमम जो है वो सैंतीस वर्ष हो सकता है अनारक्षित वर्ग पुरुष के लिए, और महिला के लिए चालीस वर्ष हो सकता है, ठीक है। तो ये हमारे काम का चीज़ है। इसके अलावा देखें तो आयु सीमा में पाँच वर्ष की छूट के बारे में यहाँ पर दिया जा रहा है और उसके बाद फिर बाकी जो आयु सीमा में छूट देना है वो दिया जा रहा है। ये हमारे लिए काम का चीज़ है कि परीक्षा का शुल्क कितना होगा, तो यहाँ पर देख सकते हैं सामान्य वर्ग, पिछड़ा वर्ग या अत्यंत पिछड़ा वर्ग के पुरुष अभ्यर्थी के लिए जो है पाँच सौ चालीस रुपये है और Bihar के अस्थायी निवासी जो हैं अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के लिए एक सौ पैंतीस रुपये है और बाकी सब तो बड़ा कम है तो उसके लिए दिक्कत नहीं है। Bihar राज्य के बाहर के सभी अभ्यर्थी जो हैं पुरुष या महिला के लिए पाँच सौ चालीस रुपये है। लेकिन ये मेरी शिकायत होती है कि Bihar का जो वैकेंसी है वो केवल Bihar के लोगों से भरा जाना चाहिए, बाकी लोग बाकी स्टेट के लोगों को जगह नहीं दी, दी जानी चाहिए, जैसे एमपी वगैरह में किया जा रहा है, झारखंड में भी कर दिया गया है, तो इस तरीके से होना चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पर दिया जा रहा है कि यदि चालीस हज़ार से अधिक आवेदन प्राप्त होता है, जो कि निश्चित तौर पर होना ही है, तो फिर पाँच गुना अभ्यर्थियों को चुना जाएगा मुख्य परीक्षा के लिए, ठीक है। अब यदि देखें प्रारंभिक परीक्षा में क्या-क्या पूछा जाएगा तो सामान्य अध्ययन होगा, सामान्य विज्ञान एवं गणित होगा और मानसिक क्षमता जांच होगी, ठीक है। तो यहाँ पर आपका जीएस भी होगा और इसके अलावा साइंस होगा, मैथमेटिक्स होगा और कॉम्प्रिहेंशन, लॉजिक, रीजनिंग और मेंटल एबिलिटी से भी प्रश्न पूछे जाएंगे। प्रश्नों की संख्या जो होगी वो BPSC की तरह ही एक सौ पचास होगी, जो कि यहाँ पर दिया हुआ है। चार अंक दिए जाएंगे सही उत्तर के लिए और प्रत्येक गलत उत्तर के लिए एक अंक काट लिया जाएगा, तो बहुत ज़्यादा नहीं काटा जा रहा है, इसलिए अच्छी बात है, ठीक है। पच्चीस परसेंट एक तरह से कह सकते हैं कि काटा जा रहा है नंबर, तो कोई बड़ी बात नहीं है। परीक्षा की अवधि जो होगी वो दो घंटा पंद्रह मिनट की होगी, ठीक है। और भाषा जो है वो अंग्रेजी और हिंदी दोनों में प्रश्न होगा, उसके लिए कोई दिक्कत नहीं है। तो अच्छा वैकेंसी है और तैयारी शुरू कर देनी चाहिए। सामान्य अध्ययन का जो सिलेबस है वो भी यहाँ पर डिटेल में दिया हुआ है, तो ये आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। आसपास के वातावरण की जानकारी होनी चाहिए, प्रतिदिन की जो घटनाएं हैं उनके बारे में सूक्ष्म अवलोकन होना चाहिए। Bihar, भारत और उसके पड़ोसी देशों के संबंध में विशेष रूप से प्रश्न पूछे जा सकते हैं, तो इस बारे में जो है डिटेल में आपको पढ़ना होगा और इसके बारे में अलग से मैं वीडियो बनाऊंगा, इसका जो सिलेबस है और क्या-क्या पढ़ना है और पूरी रणनीति के साथ एक वीडियो बहुत ही जल्दी लाऊंगा मैं, ठीक है। अभी से तैयारी शुरू कर दीजिए, देर नहीं करना है। चौदह अप्रैल से फॉर्म भरा जाना है, तो अभी से तैयारी शुरू कर दीजिए, ठीक है। समसामयिक विषय में भी जो है आपका डिटेल में दिया हुआ है कि क्या-क्या पढ़ना है, क्या-क्या नहीं पढ़ना है। तो खेल खिलाड़ी है, पुस्तक है, लिपि है, राजधानी है, महत्वपूर्ण घटनाएं हैं, वैज्ञानिक प्रगति है, राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार है, भारतीय भाषाएं हैं, यह सब दिया गया है। और भारत और उसके पड़ोसी देश के अंतर्गत भी जो भी पढ़ना है वो सब कुछ यहाँ पर दे दिया गया है। तो फिर कोई टेंशन नहीं होनी चाहिए आपको। ये सब चीज़ें मैं बताऊंगा, टोटल जितना भी इंटरनेशनल रिलेशनशिप है और बाकी सब चीज़ें हैं, सब की तैयारी मैं कराऊंगा। आपका मैथमेटिक्स वगैरह जितना भी है सब चीज़ की मैं तैयारी कराऊंगा। मानसिक क्षमता जांच जो है, रीजनिंग वगैरह के लिए भी अलग से टीचर्स आएंगे और PCS EduCare पर जो है आपका कंप्लीट तैयारी इसके संबंध में कराया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं क्वालिफाइंग मार्क्स जो है वो जनरली होता है और कट ऑफ तो इसका जो आएगा वही होगा, लेकिन फ़िलहाल जो है चालीस प्रतिशत जो है वो सामान्य वर्ग के लिए है, ठीक है। यहाँ पर फिर से दिया हुआ है कि क्या आपका परीक्षा मतलब ये फॉर्म भरने का शुरुआत जो होगा वो चौदह अप्रैल से होगा और अंतिम तिथि जो होगी वो सत्रह मई से होगी, ठीक है। तो ये है आपका टोटल एडवर्टीज़मेंट जो कि अभी दिया गया है। आगे और भी जो है डिटेल में एडवर्टीज़मेंट हो सकता है कि आए और चौदह अप्रैल से जो है वो फॉर्म भरना शुरू हो जाएगा। तो इसके लिए टेंशन नहीं लेना है और बस तैयारी शुरू कर देनी है। मेरा ये वीडियो बनाने का उद्देश्य ये था कि आपको जानकारी दे दी जाए इसके बारे में और मोटिवेट किया जाए कि भैया तैयारी शुरू कर देना है। बहुत दिनों से इंतज़ार चल रहा था, पिछला वाला वैकेंसी में मेरे किस बहुत सारे मित्रों का हुआ भी है, तो उन सब से भी मैं आपकी आपका परिचय कराऊंगा और वो लोग जो सफल अभ्यर्थी हैं उनका इंटरव्यू मैं आप लोगों के सामने प्रकाशित करूंगा। ये सब हमारे चैनल पर आएगा, हमारे साथ जुड़े रहिए। और यदि वीडियो पसंद आता है तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और साथ ही अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा ताकि वो भी PCS EduCare के बारे में जान सके और इस वैकेंसी के बारे में जान सके। साथ ही यदि चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकॉन दबा दीजिएगा ताकि आपको आने वाले वीडियोज़ का नोटिफिकेशन टाइम पर मिलता रहे, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो को ज़्यादा लंबा ना करते हुए यहीं पर समाप्त करते हैं। मुझे दीजिए इजाज़त। जय हिंद, वंदे मातरम।